बहुत बहुत नमस्कार क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स, कैसे आप लोग और कैसे चल रही है आपकी बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन, कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग केमिस्ट्री का मोस्ट VVI Objective Question करवाने वाले हैं जो हर साल बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। बार बार ये जो क्वेश्चन है ना रिपीट किया जाता है, तो इस तरह का क्वेश्चन आज हम 30 करने वाले हैं। मोस्ट VVI ऑब्जेक्टिव है, तो भाई आपने अभी तक जितनी भी पढ़ाई की हो कोई दिक्कत नहीं है, 30 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो आप रट के जाना ही जाना, ठीक है, क्योंकि अगर इसको मिस कर दिए तो फिर गड़बड़ हो गया, क्योंकि ये सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बार बार रिपीट किए जाते हैं। ये जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सभी स्टूडेंट्स के लिए है, चाहे वो यूपी बोर्ड में हो, चाहे बिहार बोर्ड में हो, चाहे कोई सा भी बोर्ड में हो, तो ये सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप जरूर याद करके जाए, बहुत हेल्प मिलने वाला है। जी हाँ, यहां पर आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलने वाला हो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। और हाँ भाई, वीडियो को अगर पूरा देखिएगा तभी समझ में आएगा, वीडियो को आधा अधूरा छोड़ के नहीं जाइए, वीडियो अगर पूरा देख लीजिएगा लास्ट में मुझे जरूर धन्यवाद कहिएगा, ये बात मैं बता रहा हूं आपको। और ये जो मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे रहा हूं हूबहू यही आपके पेपर में आएगा ना, तब मेरी याद आएगी कि हाँ सर सही बता रहे थे, काश उस समय देख लेते तो सही रहता। तो भाई बाद में पछताने से क्या फायदा, अभी देख लो ना, पूरा देख लो भाई। और आओ, आओ मेरे साथ पूरा बताता हूं कैसे, एकदम समझा समझा के बताऊंगा, एक एक चीज बताऊंगा। यहां पर आपको दिखेगा सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर दिख रहा है। और देखिए, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि इस तरह से ना हम और वीडियो बनाएं आप लोग के लिए, ताकि आपका भला हो सके और आप बहुत अच्छा मार्क्स बोर्ड एग्जाम में ला सको। ये सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ला रहा हूं, बहुत मेहनत के बाद, बहुत खोजने के बाद, बहुत रिसर्च करने के बाद लाते हैं, तभी ना ये भाई समझ सकते हो ना भाई, बहुत मेहनत लगता है करने में। दो दिन से कर रहा था तब ये लाया हूं। तो भाई वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए अब बातें नहीं करेंगे। अब यहां पर देखिए आपको बोर्ड पर क्वेश्चन दिख रहा होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है भाई, तो वो बहाना नहीं हिंदी इंग्लिश वाला। देखो क्वेश्चन क्या है देखिएगा, ऊपर में इंग्लिश है और नीचे में हिंदी है, सभी लोग ध्यान से देखिएगा। Which of the following is amorphous solid, इन सभी में चार ऑप्शन दिख रहा होगा, होगा आपको, इसमें से बताना है कि इसमें से कौन एमॉर्फस सॉलिड है, कौन बेरवादार ठोस है। हिंदी वाले बच्चे नीचे देख लीजिए, नीचे भी दिया गया है ऑप्शन। तो भाई साहब बताइए इनमें से कौन एमॉर्फस सॉलिड है। बहुत बार क्वेश्चन बिहार बोर्ड में, यूपी बोर्ड में रिपीट हुआ है, बहुत बार। तो आइए इसको हम देखते हैं। ऑप्शन में आपको दे रखा है डायमंड, ग्रेफाइट, ग्लास और कॉमन साल्ट। हिंदी बोले तो हीरा, ग्रेफाइट, ग्लास और सामान्य लवण। इसमें से आपको पता होना चाहिए कि हीरा जो है वो एकदम क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, ग्रेफाइट भी क्रिस्टलाइन है, उसके बाद सामान्य लवण जो हमारा NaCl होता है वो भी क्रिस्टलाइन सॉलिड है, ठीक है। तो भाई साहब सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, आप सही बोल रहे हैं, सही जवाब आपका हो जाएगा कांच। कांच जो है यानी ग्लास जो है वो हमारा सही जवाब होगा, ये एमॉर्फस सॉलिड होता है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड SiO2, ठीक है। मैं दूसरा मार्कर लेना चाहूंगा, कहां है भाई मार्कर? यहां पे पहला क्वेश्चन आपको एकदम सही हुआ होगा, बहुत बहुत बधाई हो अगर आपको सही हुआ, बहुत अच्छा जा रहे हैं आप, बहुत अच्छा, इसी तरह से पढ़ते रहिए, बहुत शानदार, एकदम मजा आ गया ना, यही आप सोच रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन एक न्यूमेरिकल है जो कि विलयन चैप्टर यानी सॉल्यूशन चैप्टर से आया है। क्वेश्चन यहां पर आप देख रहे हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में दे रखा है कि if 2 gram of NaOH is present in 200 ml of its solution its molarity will be, यानी यदि इस, यदि इसके 2 मिलीलीटर घोल में 2 ग्राम NaOH मौजूद है तो इसकी मोलरता क्या होगी, और ऑप्शन नीचे दिया गया है चार ऑप्शन। तो आओ मोलरता निकालते हैं। मोलरता बराबर क्या फॉर्मूला होता है आपको पता होना चाहिए। मोलरता बराबर होता है कि किसी आ, किसी भी सॉल्यूशन में आ, ऐसे नहीं बोल सकते आप कि किसी भी सॉल्यूट का एक लीटर में कितना मोल प्रेजेंट है, यानी एक लीटर सॉल्यूशन में कितना मोल सॉल्यूट का प्रेजेंट है उसी को क्या बोलते हैं, मोलैरिटी बोलते हैं। तो आओ सबसे पहले इसमें आपको पता लगाना होगा, चलो पहले मैं फार्मूला लिखता हूं, number of moles of number of moles of solute बट्टा में क्या हो जाएगा, सॉल्यूट के मोल बट्टा में, बोलो भाई बट्टा में volume of solution in litre, litre में आपको बोलना है, लीटर में, यही फॉर्मूला होता है। यानी उस आ, किसी भी विलय का कितना मोल है, कितने में उसके दिया गया जो आयतन है वो लीटर में आपको लेना, यही फॉर्मूला होता है मोलैरिटी, और कैपिटल एम से लिखा जाता है इसको। तो यहां पर क्या हो जाएगा, मोल्स आपको पहले निकाल लेने होंगे, किसका मोल आपको सॉल्यूट का, यानी विलय जो इसमें दिया हुआ है उसका मोल आपको पहले निकालना है। तो विलय इसमें दिया गया है कितना, <clears throat> इसमें विलय क्या है, NaOH विलय है ना, तो आओ देखते हैं। NaOH हमारा विलय है, तो पहले यहां पर हम मोल निकाल लें, पहले मोल निकाल लेते हैं, मोल निकालना पड़ेगा या डायरेक्ट फार्मूला लगाओगे, जो मन है आपको कर दो। तो हमको मोल निकालना है किसके लिए, तो दिया गया द्रव्यमान। मोल निकालते कैसे है, दिया गया द्रव्यमान। देखो इसको मैं सॉल्व कर रहा हूं तो थोड़ा टाइम लगेगा वीडियो ये पूरे में, तो भाई पूरा गौर से आपको समझते हुए चलना है, टाइम लगेगा। देखो कोई भी शॉर्टकट रास्ता नहीं होता है ना। चलो आओ, तो पहले मोल निकालो ना सॉल्यूट का। तो सॉल्यूट इसमें क्या दिया हुआ है? अरे बार बार इसका लाइट क्यों बंद होता भाई? इसमें सॉल्यूट आपको दिया गया है, क्या है, NaOH solute है, जिसका ना द्रव्यमान। अच्छा सुनो, एक काम करता हूं मैं, यहां से पहले ना मोल निकालता हूं, मोल, ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। <clears throat> English में ही लिखता हूं। मोल बराबर होता है दिया गया द्रव्यमान, यानी given mass, given mass by molar mass. ये फॉर्मूला आप लोगों को पता है, पता है भाई? हाँ। तो गिवन मास कितना दे रखा है क्वेश्चन में, आप लोग देखो दो ग्राम दे रखा है, है ना। उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद <laughs> उसके बाद दिया है मोलर मास। मोलर मास किसका, NaOH का मोलर मास आपको निकालना है, क्योंकि NaOH ही सॉल्यूट है। तो NaOH का मोलर मास आप निकाल लो। सोडियम का 23 होता है, ऑक्सीजन का 16 और हाइड्रोजन का 1। तो 24 प्लस 16 कितना हो गया भाई, इधर हो गया आपको <clears throat> छः चार दस एक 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 चालीस हो गया, 40 ग्राम। तो नीचे लिखेंगे 40, तो ये कटा 120, वन बाई ट्वेंटी हो रहा है ना। तो कितना आएगा भाई, मोल कितना है वन बाई ट्वेंटी। इसको और कर लो twenty two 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 और कर लो भाग five, zero point zero five आ रहा है। कितना आ रहा है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव मोल आ रहा है। यहां पर कट करोगे तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव मोल आएंगे। तो मैं पूरा मिटा के यहां पर फाइनली लिख देता हूं कि जो आपको मोल आएगा सॉल्यूट का वो कितना होगा, जीरो पॉइंट जीरो फाइव मोल। अब आपको विलयन कितना दे रखा है, आयतन कितना दे रखा है, सॉल्यू-, अ, आपका सॉल्यूशन कितना है वो दे रखा है टू हंड्रेड एम एल, दो सौ एम एल दे रखा है, दो सौ एम एल। अब देखो एम एल में दे रखा है तो ऊपर में हमको इसको लीटर में कन्वर्ट करना है, क्योंकि एम एल में तो रखने नहीं देना है, लीटर में रखना है, तो हमको हजार देना पड़ेगा, तब आ जाएगा ये काम, इसका कंप्लीट हो जाएगा। अब देखो दो से दो जीरो कट गया, ये एम एल तब हट जाएगा, क्योंकि हजार ऊपर लिखे तो लीटर में कन्वर्ट हो गया, दो जीरो से दो जीरो कट गया और उसके बाद दो पंचे दस, तो यहां मोलैरिटी फाइनली कितनी आई, पांच इंटू जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ये पॉइंट उड़ाओ, हंड्रेड नीचे आ गया, तो आप कर लो <clears throat> पच्चीस बाय सौ, तो इस कितना आ गया जीरो पॉइंट फोर, कितना आया हंड्रेड को ट्वेंटी फाइव से करो, नहीं भाई कुछ और आ रहा है, तो दो बार में पॉइंट, अच्छा कितना बार में, दो बार में दो सौ कितना आ गया, उसके बाद पचास जीरो और पांच, जीरो पॉइंट टू फाइव आ रहा है आंसर, कितना आ रहा है जीरो पॉइंट टू फाइव। देखो ये आराम से भी बन सकता था, हमको पता था इसका आंसर क्या होगा, लेकिन भाई आप लोग को समझाना था ना इसीलिए। और इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, मोल पर लीटर, ये हो गया आंसर। देखो ऑप्शन में दे रखा है, ऑप्शन में दे रखा होगा तो बहुत ही बढ़िया, जीरो पॉइंट टू फाइव देखो आंसर है, ऑप्शन नंबर ए यहां पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। इसको नोट कर लीजिए, अगर आपको नोट करना है तो नोट कर लीजिए, बहुत ही शानदार तरीके से हमने इसको बना दिया है। चलिए इसको अब मिटाता हूं, ऐसे ही मैं मिटाता हूं क्योंकि यहां पर ये ठंडे के महीने में ना क्या होता है कि मिटता नहीं रहता है। चलो अब आगे क्वेश्चन आपको बोर्ड पे दिख रहा होगा, क्या है क्वेश्चन? ये एक न्यूमेरिकल था, खैर न्यूमेरिकल पूछ देता है कभी-कभी, लेकिन इसको भी हम कर लेते हैं। और ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है। तीसरा क्वेश्चन अब यहां पर ध्यान से देख रहे हैं आप लोग कि पार्शियल प्रेशर, तीसरा क्वेश्चन आपको नजर आ रहा होगा, क्वेश्चन है कि partial pressure of a solution, um, components is directly proportional to the mole fraction. अरे भैया ये तो राउल्ट्स लॉ का फार्मूला था ना, ये राउल्ट्स लॉ की, अ, स्टेटमेंट थी। जब भी राउल्ट्स लॉ आप पढ़ेंगे तब आपको पता चला, एकदम पढ़ते ही आंसर आना चाहिए। किसी विलयन घटक का आंशिक दाब सीधे इसके मोल अंश के समानुपाती होता है, तो इस, इसे इस नाम किस नाम से जाना जाता है? तो हेनरी का नियम, राउल्ट का नियम, अ, वितरण कानून क्या क्या दे रखा है, ऑस्टवाल्ड का तनुकरण नियम। तो आपको पता होना चाहिए ये तो राउल्ट्स लॉ है। तो ऑप्शन कौन सा हमारा सही हो जाएगा? ऑप्शन हमारा Raoult's law, B number option सही हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन आते हैं तो आप लोग को समझ समझ के एकदम इसको कंप्लीट करना है। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से पढ़िएगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया हुआ है, कोई समस्या नहीं होना चाहिए। चौथा नंबर क्वेश्चन है कि how many chloride ion are, how many chloride ion are surrounding sodium ion in sodium chloride crystal. देखो भाई, सोडियम क्लोराइड का जो क्रिस्टल होता है उसमें सोडियम के चारों ओर कितने क्लोराइड के आयन होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। ये जो क्वेश्चन आपको पूछा गया है ये सॉलिड स्टेट, ठोस अवस्था जो चैप्टर है उससे पूछा गया है, सॉलिड स्टेट से। तो आपको पता होना चाहिए जो सोडियम होता है उसके चारों ओर क्लोराइड के कितने आयन होते हैं, छह आयन होते हैं, इसीलिए इसका कोऑर्डिनेशन नंबर भी छह होता है। ठीक है, तो यहां पर ऑप्शन हमारा क्या सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखो सी नंबर ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा, क्योंकि जो क्लोराइड आयन होते हैं सोडियम के चारों ओर छह क्लोराइड आयन से एक सोडियम का आयन घिरा होता है। खोपड़ी में गया, जी हाँ, बहुत ही बढ़िया। अब आगे बढ़ेंगे, पांचवा नंबर क्वेश्चन आपके बोर्ड पे ये रहा। आंखें खोल के रखिएगा, दिल खोल के रखिएगा, फेफड़ा और गुर्दा सब कुछ खोल के रखिएगा, तभी आपके खोपड़ी में जाएगी, नहीं तो सीधे ऊपर से जाएगी, ऊपर से। तो आइए पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या है, ध्यान से पढ़िएगा। और भाई जब भी हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाते हैं तब बहुत ज्यादा एनर्जी लगता है, तो भाई वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि भाई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जब हम करवा रहे होते हैं तो निरंतर बोला ही बोलते ही बोलते रहना होता है, ठीक है, चुपना नहीं होता, एकदम बोलते ही रहना होता है, इसीलिए ये थोड़ा मेहनत लगता है। तो भाई वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। पांचवा नंबर क्वेश्चन है कि Faraday law of electrolysis is related to. Faraday का इलेक्ट्रोलाइसिस वाला जो नियम है आपको पता होना चाहिए, फराडे का इलेक्ट्रोलाइसिस का जो नियम है इनमें से किससे संबंधित है। ऑप्शन चार आपको दिख रहे हैं, आपको ऑप्शन पहला नंबर है atomic mass, atomic number of cation, B number है स्पीड ऑफ कैटाइन, सी है स्पीड ऑफ एनाइन, या डी है इक्विवेलेंट वेट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट। जल्दी से जवाब दीजिए इसका। हिंदी में पढ़ देता हूं कि धनायन की गति, उसके बाद बी नंबर ऑप्शन है आयन की गति, ठीक है, नहीं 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 उल्टा हो गया क्या, ए नंबर था धनायन की परमाणु संख्या, बी नंबर है धनायन की गति, सी नंबर है आयन की गति, और डी नंबर है इलेक्ट्रोलाइट के बराबर वजन, इक्विवेलेंट मास। तो बताइए, अरे भाई ये तो नॉर्मल सा जवाब है, जब भी आप पढ़े होंगे फराडे का जो लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस है उसको आप पढ़े होंगे, first law of Faraday, Faraday का पहला नियम, दूसरा नियम तो पढ़े होंगे ना, तो आपको पता होगा क्या है भाई, equivalent weight of electrolysis, electrolyte, ठीक है, equivalent weight of electrolyte, option number D एकदम सही हो जाएगा। आप लोग ध्यान से बढ़िया से देखते हुए चलेंगे, फराडे लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस पर क्वेश्चन आते ही आते हैं। छठा नंबर क्वेश्चन है, देखिए एक और न्यूमेरिकल आ गया है। क्वेश्चन कह रहा है, ध्यान से देखिएगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया गया है। क्वेश्चन ये है कि if a current of 1.5 ampere flows through a metallic wire for 3 hours then how many electrons would flow through the wire. अरे भाई बहुत इजी क्वेश्चन है। और हिंदी में देखिए, यदि किसी धातु के तार में 3 घंटे तक 1.5 एम्पियर की धारा प्रवाहित होती रहे तो कितने इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होंगे। देखो भाई इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से ये सवाल पूछा गया है, ठीक है। तो आइए हम सॉल्व करते हैं, बहुत इजी है भाई। देखो यहाँ पर करंट क्या दे रखा है, यहाँ पर करंट जो है वो दे रखा है कितना, 1.5 एम्पियर। देखो न्यूमेरिकल पूछ देते हैं भाई, ऐसा नहीं कि न्यूमेरिकल पूछेगा ही पूछेगा, कभी कभी पूछ देता है। तो यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट किया हूं, आई 1.5 एम्पियर है, उसके साथ साथ टाइम दे रखा है और थ्री आवर, थ्री आवर्स, और आपको बताना है कि इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, एन की वैल्यू निकालना है कि इतना अगर करंट है और इतना करंट किसी तार से है ना अगर 3 घंटे के लिए बह रही हो, अरे भाई दूसरा मार्कर कहाँ गया, एक और मार्कर था ना यहाँ पे, हाँ, अगर ये 3 घंटे तक बह रही हो तो बताइए कितना इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होगा। हम्म, चलो आओ देखते हैं। देखो एक ये तो क्लास टेंथ के इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से भी आप लोग इसको कर सकते हो। हम लोग एक बात जानते हैं, I is equal to Q by T होता है, डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट से ये हम लोग जानते हैं, है ना, विद्युत धारा के डेफिनेशन से। तो I यहाँ पर 1.5 एम्पियर दे रखा है, चार्ज जो है यानी Q हमको नहीं दे रखा, वही निकालना होगा। और टाइम देखो 3 घंटा दे रखा, तो घंटा को सेकंड में बदलना पड़ेगा, तो एक घंटा में 3600 सेकंड होता है, आप लोग को पता होगा। तो 3 घंटा में गुने 3 कर दो, that is 10,800 घंटा ना, घंटा नहीं सेकंड हो जाएगा, ठीक है, बहुत अच्छा। तो सेकंड इतना निकल गया, तो हम लिखेंगे 10,800 सेकंड।
अब इसको इधर कर दीजिए, Q बराबर क्या हो जाएगा 1.5 एम्पियर इंटू 10,800 सेकेंड, है ना। अब इसको गुना करिए भाई, चलो भाई गुना करता हूं मैं, 10,800 को डेढ़ गुना कर दो, है ना। <clears throat> एक मिनट भाई, या इसका आधा कर दो ना तो पता चल जाएगा। आ, आ, मैं यहाँ पे कैलकुलेट करता हूँ, ठीक है, जस्ट अ मिनट भाई। 1.5 इंटू दस हजार आठ सौ, यहां पर <clears throat> ये भाई कहाँ आ गया यार, 1.5 इंटू दस हजार आठ सौ, सोलह हजार दो सौ हो गया सेकेंड। सेकेंड नहीं है भाई, सेकेंड नहीं है, कूलम्ब हो जाएगा, क्योंकि चार्ज की एसआई यूनिट कूलम्ब होती है। इतना आ गया। अब हमको क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज से ये प्रूफ हो जाएगा, फिजिक्स से भी ये आप कर सकते हो। देखो फार्मूला होता है Q is equal to N E, formula है, ठीक है। तो Q आपने निकाला 16,200, है ना, इक्वल टू N आपको फाइंड करना है, और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज E बोले तो इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अब N इधर जाएगा तो बाकी का इधर कर लेते हैं हम लोग, नीचे दिखेगा नहीं। N इधर जाएगा, इधर कर लेता हूं, N इधर जाएगा तो 16,200 उधर जाएगा, N बट्टा में 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है। <coughs> तो यहां पर इसको अगर आप सॉल्व करोगे, भाई मैं सॉल्व नहीं कर रहा, इसको अगर आप सॉल्व करोगे लगभग में n की जो वैल्यू है वो कितनी आनी चाहिए मैं यहां पर बता देता हूं। वैसे आप सॉल्व करोगे तो आ जाएगा, ठीक है, मैं सारा प्रोसेस कर दिया, आप इसको सॉल्व करोगे तो उतना ही आने वाला है, कोई चेंज नहीं होगा, है ना। तो यहां पर जो वैल्यू है वो आएगी 1.01 point zero one into ten to the power, है ना, इतना ही आना चाहिए I think so. मैं एक बार कर भी लेता हूं, चलो क्या ही दिक्कत, मैं भी कंफर्म भी नहीं हूं उतना, एक बार देखता हूँ। One six two double zero and divided by one point six जी। तो यहाँ पर इसको आप कट करोगे तो वैल्यू आ रही है दस हज़ार एक सौ पच्चीस, और यहाँ से दस हज़ार एक सौ पच्चीस आ रही है तो दस हज़ार एक सौ पच्चीस और इंटू में देखो ten to the power minus nineteen ऊपर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, प्लस में नाइनटीन। अब यहां से कर लो ना भाई, क्या प्लस में नाइनटीन हो जाएगा, प्लस में नाइनटीन। यहां पर अभी पॉइंट है तो एक दो तीन चार, चार पॉइंट इधर आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो वन पॉइंट जीरो वन, ठीक है, two into ten to the power चार इधर खसकाया हूं मैं तो ये चार बढ़ जाएगा, तो उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, देखो एकदम सही जवाब है। ऑप्शन नंबर देख लो भाई आ गया पूरा कंफर्म मैं कर ही दिया हूं। देखो न्यूमेरिकल एक आध को पूछ देता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो देखो ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा सही हो जाएगा, सी नंबर ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। मिल रहा है one point zero one into ten to the power ten twenty three electron, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, इसको नोट कर सकते हैं आप लोग, नोट करिए, फिर आगे बढ़ते हैं भाई। <clears throat> नोट करिए, चलिए नोट कर लिया, इसको मिटा दूं अब, चलिए चलिए इसको मिटाते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं, क्या ही दिक्कत है। चलो इसको मिटा के फिर आगे बढ़ता हूं। ऑप्शन नंबर सी था I think, हाँ सी जो है सही हो जाएगा, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से ये सवाल था। अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखिएगा, अगला क्वेश्चन है। अच्छा एक और बहुत अच्छा क्वेश्चन, टी हाफ पूछ रहा है आपसे भाई, टी हाफ, ये देखो टी हाफ जो है इसमें आपको फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में किसके बराबर होगा, ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, एक इमेज भी दिख रहा होगा, आपको बताना है कि जो टी हाफ होगा फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए वो क्या होगा। तो 0.6 डिवाइडेड बाई के या 0.693 बट्टा के या 0.683 बाई के या आ, क्या और, और क्या भाई 0.10 बाई के। तो आपको पता होना चाहिए भाई, सभी लोग जानते हैं कि टी हाफ के लिए जो होता है हमारा, ठीक है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में वो क्या होता है, जीरो पॉइंट क्या होता है भाई, सिक्स नाइन थ्री बाई के, ये एकदम सही जवाब होता है, ठीक है, समझ में आया। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए टी हाफ इतना ही होता है, zero point six nine three by के। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, और भी सारे क्वेश्चन है हमारे पास, टेंशन मत लीजिए, सब वीवीआई क्वेश्चन है, सारे वीवीआई क्वेश्चन है। ध्यान से देखिएगा अगला क्वेश्चन एक बार मैं देख लूं वीडियो सही से चल रहा है। चलिए वीडियो तो एकदम बहुत ही फाड़ू चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है वीडियो में। अब यहां देखिए अगला क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं, इसको मैं मिटाऊंगा, फिर अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि volume of one mole of any gas at NTP, एक मोल किसी भी गैस का अगर वॉल्यूम होगा तो वो कितने लीटर के बराबर होगा, ये बताइए। एकदम सिंपल जवाब है, एकदम सिंपल क्वेश्चन है, आपको इलेवेंथ में ही पढ़ना था, जब मोल कंसेप्ट जो आप पढ़ रहे थे उसी में आपको पता होगा कि जो भैया मोल होता है, एक मोल जो होता है, एक मोल वो होता है six point zero two three into ten to the power twenty three परमाणु के बराबर, और एक मोल जो है वो 22.4 लीटर के भी बराबर होता है, ठीक है। तो यहां पर सही जवाब क्या होगा हमारा, कितने लीटर के बराबर होगा, 22.4 लीटर। ऑप्शन नंबर बी एकदम सही जवाब हो जाएगा। नोट कर लीजिए और समझते हुए चलिएगा, हम सारे को एक्सप्लेन करते हुए चल रहे हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग लेके आ रहे हैं आप तक। अगला नौवां नंबर क्वेश्चन है कि common impurities present in bauxite are, यानी बॉक्साइट में मौजूद सामान्य अशुद्धियां हैं, यानी बॉक्साइट जो होता है उसमें क्या अशुद्धियां आपको देखने को मिलेगी। ऑप्शन आपके सामने है CuO copper oxide, ZnO zinc oxide, CaO calcium oxide और SiO2 silicon dioxide. सबको पता है कि जो बॉक्साइट होगा उसमें सिलिकॉन डाइऑक्साइड ही हमारा इंप्योरिटी होगा, तो ऑप्शन नंबर डी एकदम सही जवाब है। फिर आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। दसवां नंबर क्वेश्चन है, इन अ थर्माइट प्रोसेस। ये जो थर्माइट रिएक्शन तो क्लास टेंथ में भी था, है ना। तो थर्माइट रिएक्शन में वो जो थर्माइट रिएक्शन ज्यादा उपयोग कहाँ करते हैं, पटरी वटरी को जोड़ने के लिए यहाँ पे थर्माइट रिएक्शन का उपयोग किया जाता है। तो थर्माइट रिएक्शन है उसमें जो है, uh, in thermite reaction is used as a reducing agent, dash is used as reducing agent. Thermite reaction में कौन जो है रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है, हिंदी में पढ़ूंगा। थर्माइट अभिक्रिया में अपचायक के रूप में कौन उपयोग किया जाता है, तो ये ऑप्शन दे रखा है जिंक, एल्युमिनियम, मैग्नीज और आयरन। अरे भाई बच्चा बच्चा जानता है कि एल्युमिनियम एक बहुत ही खतरनाक क्या है, अवकारक है, रिड्यूसिंग एजेंट है, तो एल्युमिनियम ही यहां पर हो जाएगा सही जवाब। और थर्माइट रिएक्शन में आपको पता होना चाहिए कि थर्माइट रिएक्शन में एल्युमिनियम ही क्या होता है, यूज किया जाता है एज अ रिड्यूसिंग एजेंट, अवकारक के रूप में हम एल्युमिनियम ही यूज करते हैं। बहुत ही बढ़िया, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं, ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या है कि which of the following slag is produced during extraction of iron. जब भी आयरन का निष्कासन हम लोग करते हैं तो उस दौरान जो है कौन सा स्लैग उत्पन्न होता है। ऑप्शन देखिए C A S I O three, B number option है F E S I O three, C number option है M G S I O three और डी नंबर ऑप्शन है Z N S I O three. अरे भाई C A S I O three सही जवाब है, आप पढ़े थे, याद है, याद आया, C A S I O three सही जवाब हो जाएगा हमारा। ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़े, ग्यारह का ऑप्शन नंबर ए एकदम सही जवाब होगा। अगला देखिए, ये तो बहुत ही लॉलीपॉप क्वेश्चन है कि कैटिनेशन प्रॉपर्टीज मैक्सिमम इन, यानी श्रृंखलन गुण सर्वाधिक किसमें होता है। श्रृंखलन गुण जो है, कैटिनेशन की जो प्रॉपर्टी है कार्बन में सबसे ज्यादा पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन इसमें कार्बन कितना नंबर है, बी नंबर जो ऑप्शन है सही हो जाएगा। कार्बन जो है, कार्बन में कैटिनेशन जो वाला गुण होता है, यानी जो श्रृंखलन वाला गुण होता है, सबसे ज्यादा पाया जाता है। बहुत ही बढ़िया। तेरहवां नंबर क्वेश्चन पढ़ेंगे, the shape of X E F four, जो एक्स ई एफ फोर होता है इसका शेप कैसा होता है। भाई ये देखो एक्स ई एफ फोर है ना, तो पहले एक्स ई के पास देखो ये एक अक्रिय गैस होता है, इनर्ट गैस होता है, इसके आउटर मोस्ट में एट इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इनका जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, संयोजी इलेक्ट्रॉन आठ होता है। तो यहां पर दो लोन पेयर की तरह इस तरह से, और एक यहां कितना हो गया पांच छह सात और आठ, इस तरीके से मैं बना देता हूं। और यहां, यहां पे ना आपको फ्लोरीन, यहां पे भी फ्लोरीन, यहां पे भी फ्लोरीन और यहां पे भी फ्लोरीन मिलेंगे, समझ में आया। और ये दो लोन पेयर बस ऐसे ही रहते हैं, इसको मैं ऐसे ही बना देता हूं, एक मिनट, वहां पे वहां पे वहां पे, बस ऐसे ही है, ये ऐसे ही लोन पेयर में बच जाता है, ठीक है। और यहाँ पे ये स्क्वायर प्लानर की तरह इस तरह से देखो, इस तरह से आपको, भाई कुछ ज्यादा ही बड़ा बना दिया मैं, I am sorry for that, मिलाना भी तो पड़ेगा। एफ थोड़ा इसको और छोटा करता हूं ताकि इसके रेंज में आ जाए, इस तरह से होता है, है ना। अब देखो इसको मैं मिलाता हूं, देखो ये ऐसे और ये लगभग मैं ऐसा यहाँ पर इसका संरचना होता है एक्स ई एफ फोर का, स्क्वायर प्लानर की तरह होता है, स्क्वायर प्लेनर प्लेनर प्लेनर। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे देखो square planar option number B है। अरे भाई मेरा मार्कर गिर गया, चलो तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। एक्स ई एफ फोर का स्ट्रक्चर कुछ इसी तरह से होता है, आप ध्यान दे लेना, समझ लेना। चलो आगे बढ़े, मैं रफली डायग्राम बनाया हूं, कुछ इसी तरह, इसी तरह से दिखता है लगभग में। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, चलो चलो हाँ। <clears throat> अगला है चौथा, चौदहवां नंबर क्वेश्चन है, which of the following elements is found in free state of, uh, free state in nature। मतलब uh, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व प्रकृति में स्वतंत्र रूप से पाया जाता है? मतलब एकदम ऐसे ही मिल जाएगा आपको, वो किसी और तत्व के साथ संयोजक, संयोग, संयोग करके नहीं मिलेगा, एकदम फ्री मिल जाएगा आपको। तो सोडियम, देखो भाई जो ज्यादा अभिक्रियाशील धातु होते हैं वो कभी भी फ्री नहीं मिलते हैं, वो किसी के और यौगिक के साथ आपको मिलेंगे, फ्री नहीं मिलेंगे। तो सोडियम तो नहीं होगा, आयरन भी नहीं मिलेगा, जिंक भी अभिक्रियाशील होता है, और लोहा, सॉरी सोना, ये जो आ, सोना होता है गोल्ड, वो बहुत ही मतलब क्या समझ लो तो इन रिएक्टिव होते हैं, ज्यादा रिएक्टिव नहीं होते, मतलब रिएक्टिव होते ही नहीं है, इसीलिए ये फ्री स्टेट में आपको पाए जाएंगे। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा क्या? सोना, चांदी, ए, सोना के साथ चांदी बोला गया, सोना हमारा सही जवाब हो जाएगा, यानी गोल्ड। ठीक है, पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन है, which of the following is the strongest oxidising agent. इन चारों में से सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यानी प्रबल ऑक्सीकारक इसमें से कौन है? तो आपको ऑप्शन दिख रहा होगा fluorine, F two, C L two, I two, B R two. देखो भाई फ्लोरीन जो है ना ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है, विद्युत ऋणात्मकता फ्लोरीन के पास ज्यादा होती है, और जिसके वजह से यह किसी भी तत्व के आ, का जो इलेक्ट्रॉन है वो छीनने की क्षमता रखता है। तो किसी का इलेक्ट्रॉन छीन लेगा तो उसको जल्दी ऑक्सीडाइज कर देगा आराम से। भाई इलेक्ट्रॉन छीन लिया मतलब क्या, वो इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया यानी ऑक्सीडाइज कर दिया, ऑक्सीकृत कर दिया, इसीलिए फ्लोरीन सबसे अच्छा ऑक्सीकारक भी माना जाता है। ठीक है, आगे बढ़े। सोलहवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि which of the following is called green vitriol. Green vitriol किसको कहा जाता है? ऑप्शन देखिए, F E S O four dot seven H two O, ferrous sulphate heptahydrate, उसके बाद copper sulphate pentahydrate, calcium sulphate dihydrate, या इसमें से कोई नहीं। यहाँ पे चार ऑप्शन है। भाई आपको पता होना चाहिए कि F E S O four dot seven H two O जो होता है वो ग्रीन कलर का होता है, हरा रंग का होता है। ठीक है, तो जो ग्रीन विट्रॉल है वो F E S O four dot seven H two O को ही बोला जाता है। फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट भी इसको बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। सत्रहवां नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिए कि which block of element are known as transitional elements. जो संक्रमण तत्व होते हैं वो इनमें से किसको बोला जाता है, किन आ, और आ, किन मतलब ब्लॉक के एलिमेंट्स को बोला जाता है। ऑप्शन आपको देख दिख रहा होगा P block, S block, D block या एफ ब्लॉक। भाई ट्रांजिशनल एलिमेंट जो होते हैं ना, संक्रमण तत्व जो बोले जाते हैं वो डी और वाइटल वाले को बोले जाते हैं। ये और वाइटल क्यों बोल रहा है, ब्लॉक बोलो ना भाई, ब्लॉक। डी ब्लॉक वाले एलिमेंट्स को ट्रांजिशनल एलिमेंट या उसी को संक्रमण तत्व भी बोला जाता है। समझ में आ गया, खोपड़ी में जा रही है, ये सब याद करते जाइएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं बता रहा हूं आपको। अठारहवां नंबर क्वेश्चन देखिए, the correct configuration of F block elements are, यानी एफ ब्लॉक तत्वों का सही विन्यास इसमें से क्या होगा। तो देखो भाई, एफ ब्लॉक का जो एलिमेंट होता है ना, आपको मैं बता दूं, एफ ब्लॉक का एलिमेंट जो होता है वो एन माइनस टू एफ एक से लेकर चौदह, उसके बाद आपको बात करें एन माइनस वन और डी आपको जीरो से लेकर वन तक है ना, जीरो से वन तक, और एन एस स्क्वायर। ये वाला जो कॉन्फ़िगरेशन है ना, आपको एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स में आपको देखने को मिलेंगे। जो सही विन्यास है एफ ब्लॉक का वो यही होगा, N minus two F one से fourteen, N minus one D zero से वन और एन एस स्क्वायर। ठीक है, चलिए ये ऑप्शन नंबर देख लीजिए मिला के कौन है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर हमारा सही हो जाएगा, एकदम ए नंबर ऑप्शन सही है। इसको मिटाते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चलिए भाई, I hope आपको पसंद आ रहा होगा ये लेक्चर और वीडियो बहुत अच्छा लग रहा होगा, तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उनका भी भला हो पाए भाई। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है कि which of the following known as red lead, इसमें से कौन है जिसको रेड लीड कहा जाता है? कौन है भाई? P B three O four या P B two O three या पीबीओ या पीबीओ टू। भाई आपको तो देखते ही पता हो गया होगा इसका सही जवाब। तो पीबी थ्री जो हमारा P B three O four जो है वो हमारा सही जवाब हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम है तो बता दो भाई, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, बीसवां नंबर क्वेश्चन है, ये एक कॉम्प्लेक्स सॉल्ट आ गया। अरे भाई मैं तो उत्तर ही बता दिया, सॉरी, ध्यान से देखना ये क्वेश्चन को।
के टू एफ ई सी एन का होल सिक्स जो है ये क्या है, डबल सॉल्ट है, कॉम्प्लेक्स सॉल्ट है कि एसिड है कि बेस है, आपको पता होना चाहिए। ये जो आपको नजर आ रहा है ये एक डबल सॉल्ट है कि कॉम्प्लेक्स सॉल्ट है, बताओ। देखो ये हमारा डबल सॉल्ट है कि आ, हमारा जटिल सॉल्ट है, तो ये हमारा डबल सॉल्ट है, ठीक है। सॉरी पहले मैं बोल दिया थोड़ा गलत, लेकिन ये हमारा कॉम्प्लेक्स सॉल्ट नहीं होगा, डबल सॉल्ट होगा, ठीक है। आगे बढ़े, <clears throat> आगे बढ़े। अगला नंबर क्वेश्चन है कि इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन है लगभग में, हाँ इक्कीसवां नंबर है, हाँ ठीक है, कि the oxidation state of nickel. देखो अब ऑक्सीडेशन नंबर आपसे पूछ रहा है, ऑक्सीकरण संख्या पूछ रहा है, ये कंपाउंड का क्या है कंपाउंड, एन आई सी ओ का फोर, ये भाई इसी का ना, इसका ना निकल का पूछ रहा है, इसमें ऑक्सीकरण संख्या क्या होगा, निकल का ऑक्सीकरण संख्या आपको बताना है। तो निकल को एक्स मान लो, और अरे भैया ये जो सी ओ है ना ये तो जीरो ही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये अभी एलिमेंट्री फॉर्म में है, और आपको पता होना चाहिए कोई भी अपना अगर कोई भी तत्व अपना एलिमेंट्री फॉर्म में रहता है ना तो उसका जो है वो जीरो हो जाता है, उसका ऑक्सीकरण संख्या जीरो, ये पूरा जीरो का फोर हो जाएगा, तो ये तो पूरा ओवर मिला के जीरो ही हो जाएगा, यानी जो निकल है उसका जो ऑक्सीकरण संख्या जीरो हो जाएगा। तो देखिए ऑप्शन में जीरो है, एक भाई में लाइट ऑफ हो गया, एक मिनट, देखिए ऑप्शन में जीरो है, हाँ ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा जीरो, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा जीरो, जीरो है हमारा ऑक्सीकरण संख्या निकल का यहां पर। चलिए आगे बढ़ें। बाईसवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि good conductor of electricity and heat is, विद्युत एवं उष्मा का अच्छा सुचालक इसमें से कौन है, ये आपको बताना है। एंथ्रासाइट, कोक, हीरा, ग्रेफाइट, चारकोल, ठीक है। तो कौन सही जवाब होगा भाई आपको पता होना चाहिए। एक मिनट भाई, एक मिनट, हाँ कौन सही जवाब है तो सभी लोग जानते हैं इसका सही जवाब, बताइए बताइए। जी हाँ, ग्रेफाइट जो है हमारा एकदम सही जवाब होगा, ग्रेफाइट, ग्रेफाइट, क्योंकि ग्रेफाइट आप क्लास टेन से पढ़ते आ रहे हो कि एक अच्छा विद्युत का और बिजली का सुचालक होता है, क्योंकि उसमें एक इलेक्ट्रॉन मुक्त अवस्था में होता है, और जिसमें भी पता है कि मुक्त इलेक्ट्रॉन होता है वो विद्युत और उष्मा का अच्छा सुचालक होता है, ठीक है। समझ में आ रहा है <clears throat> कि we know that in graphite structure there is one free electron is available, that's why graphite is a good conductor of heat and electricity as well. Okay, चलो हिंदी और इंग्लिश दोनों में बोल रहा हूं भाई, तो दोनों को दिक्कत नहीं होना चाहिए, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम वाले किसी को दिक्कत नहीं होगा। अगला देखिए हाइब्रिडाइजेशन पूछ रहा है कार्बन का डायमंड में। डायमंड का जो स्ट्रक्चर होता है ना वो आपको पता होना चाहिए डायमंड का जो स्ट्रक्चर होता है वो देखिए कार्बन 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 इस तरह से होता है लगभग में। तो आपको इसका हाइब्रिडाइजेशन पता होना चाहिए भाई, sp3 होगा, देख रहे हो चार बॉन्ड है तो sp3 हो जाएगा, इसका जो हाइब्रिडाइजेशन है वो sp3 हो जाएगा। फिर अगर ग्रेफाइट का पूछ ले तो उसका sp2 हो जाता है, ठीक है। तो इसका जो हाइब्रिडाइजेशन होगा वो sp3 हो जाएगा। आगे बढ़े, डायमंड का, डायमंड में हर एक कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन है sp3, और अगर ग्रेफाइट में पूछ रहा है तो sp2 हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अच्छा चलिए, अच्छा आईयूपीएसी नाम पूछ रहा है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा आ, एक फोटो, और इसमें आपको मैं बता दूं इसका आईयूपीएसी नाम क्या होगा, एक दो तीन चार पांच छह। यहां पर OH है और यहां पर क्लोरीन है, बाकी हाइड्रोजन लगा दो, दो एक दो दो एक और तीन। चलिए नाम क्या होगा बताइए। ये OH है यानी ये एक फंक्शनल ग्रुप है और ये एक सब्स्टिट्यूएंट है, तो पहले इसका नाम लिखाएगा। और नंबरिंग किधर से करेंगे, नंबरिंग तो इधर से करेंगे क्योंकि फंक्शनल ग्रुप इधर, देखो प्रियोरिटी किसको ज्यादा देना है, फंक्शनल ग्रुप को प्रियोरिटी देना है, जिधर से फंक्शनल ग्रुप नजदीक पड़ेगा उधर से ही नंबरिंग करेंगे, इधर से नंबरिंग करेंगे एक दो तीन चार पांच छह, तो क्या नाम हो जाएगा, पांच पे क्लोरीन है तो पांच पे हम लिखेंगे क्लोरो, और कार्बन छह है, वर्ड रूट छह कार्बन की है तो लिखेंगे हेक्स, सिंगल बॉन्ड है तो ए एन ई, और यहां पर सेकेंड नंबर पे और लग जाएगा, लेकिन ई तो हट जाएगा क्योंकि दो अल्फाबेट एक साथ आ गया, तो पहला वाला अल्फाबेट कट कर देते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा। देखो ऑप्शन में है फाइव क्लोरोहेक्सेन टू ऑल, चलो ऑप्शन नंबर सी हमारा एकदम सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हमारा एकदम सही हो जाएगा। इस वाला जो यौगिक है, ये जो आपको दिख रहा है यौगिक, उसका जो आईयूपीएसी नाम है वो ऐसा ही होगा, फाइव क्लोरोहेक्सेन टू ऑल, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, <clears throat> आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए ये एकदम सही जवाब है, आपका भी एकदम सही हुआ होगा, कोई परेशानी नहीं हुई होगी। आगे बढ़ते हैं, चलिए भाई बहुत ही सुंदर। अगला पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन है, क्या है क्वेश्चन कि order of esterification of alcohols are, यानी अल्कोहल का एस्टेरिफिकेशन का क्रम क्या है। तो आपको पता होना चाहिए कि वन डिग्री सबसे बड़ा होता है, फिर टू डिग्री, फिर थ्री डिग्री। एकदम सही जवाब है आपका, एकदम बहुत बढ़िया। देखिए क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, one degree is greater than two degree, उसके बाद थ्री डिग्री, तो सबसे बड़ा वन डिग्री, फिर टू डिग्री, फिर three degree. Option number C एकदम मुंह पर यह जवाब होना चाहिए, एकदम सही है। क्रम क्या होना चाहिए, वन डिग्री सबसे ज्यादा, उसके बाद टू डिग्री और फिर थ्री डिग्री। आगे बढ़े, छब्बीसवां नंबर क्वेश्चन है, Which of the following compounds will give butanone on oxidation of alkaline KMnO4 solution? निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक क्षारीय KMnO4 यानी पोटेशियम परमैंगनेट घोल के साथ ऑक्सीकरण पर ब्यूटेनॉन देगा? चलो भाई देखते हैं, बहुत इजी तरह से हम इसको बताते हैं। चलो हमारा जो आ, देखो इसमें से कौन हो जाएगा, तो आपको देखो ये तो मेरे को पता है, आपको ही पता होना चाहिए कि ब्यूटेन टू ऑल जो होता है उसी का ऑक्सीडेशन जब करेंगे, देखो ब्यूटेन टू ऑल में बनाता हूं, एक दो तीन चार और ये ओ एच, यही है ब्यूटेन टू ऑल। इसका जब के एम एन ओ फोर के साथ ऑक्सीडेशन करवाओगे तो आपको क्या बनेगा, ब्यूटेनॉन बनेगा। कैसे, तो नीचे बना देता हूं, उधर तो क्वेश्चन है, एक दो तीन चार और ये डबल बॉन्ड के साथ oxygen C H three C H two C H three, देखो ये बन गया, ये ब्यूटेन टू ऑल और ये हो गया ब्यूटेन ऑन, ब्यूटेनॉन, ठीक है। इसका ऑक्सीडेशन करवाओगे तो यही बनेगा। चलो तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ब्यूटेन टू ऑल। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ब्यूटेन टू ऑल। बार बार इसका लाइट बंद हो जाता है, I am sorry for that. चलिए इसको मिटा के फिर आगे बढ़ते हैं। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, कोई परेशानी नहीं हो रही होगी। मैं थोड़ा सैनिटाइजर मारूंगा बढ़िया से। चलिए शानदार शानदार शानदार, वीडियो को शेयर करते जाइए अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ये जो रिएक्शन, एक रिएक्शन दे रखा है भाई, देखो ये रिएक्शन कौन सा रिएक्शन है भाई, देखो आपको दिख रहा होगा <clears throat> यहां पर दिख रहा है, मैं एक बार फिर से लिख देता हूं, आर सी ओ सी एल, ठीक है। आर सी ओ सी एल का अगर आप यहां पर इस किसके साथ, आ, ये कैटलिस्ट है प्लेडियम, उसके साथ और बी एस ओ फोर के साथ आप इसका रिएक्शन करवाते हो तो बनता है आर सी, है ना, आर सी एच ओ, ठीक है, और प्लस में एच सी एल बाहर हो जाता है, ठीक है। तो आपको बताना है कि ये कौन सा रिएक्शन, भाई आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन में पढ़ देता हूं पहले। ऑप्शन है कैनिजारो रिएक्शन, उसके बाद है रोसेनमुंड रिएक्शन, उसके बाद हेलोफॉर्म रिएक्शन, उसके बाद है क्लेमेंसन रिएक्शन। आपको पता होना चाहिए भाई, यहाँ पे देख लो ना, आर सी एच ओ क्या बन रहा है, एल्डिहाइड बन रहा है, तो क्या हो जाएगा, अरे भाई ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी क्या है, रोसेनमुंड की अभिक्रिया हो जाएगी हमारी सही जवाब, ठीक है, क्योंकि एल्डिहाइड बन रहा है। चलो भाई मजा आ गया, आगे बढ़े। ये सब महत्वपूर्ण क्वेश्चन है भाई, अगला क्वेश्चन देखो ना ध्यान से। चलो इसको मिटाता हूं फिर आगे बढ़ता हूं। अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन है, which of the following, मैं पढ़ देता हूं, which of the following is used as हिंसबर्ग रिएजेंट, हिंसबर्ग रिएजेंट आपको इसमें से कौन सा जो है यूज किया जाता है as a reagent, Hinsberg reagent की तरह। Which of the following is used as Hinsberg reagent, इसमें से कौन है जो हिंसबर्ग रिएजेंट की तरह यूज किया जाता है? ठीक है, तो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा C six H five S O two C L, उसके बाद C six H five S O three H, C six H five N H C L C H three, उसके बाद C six H five C O C H three. सही जवाब क्या है? उत्तर दो। अरे भाई ऑप्शन नंबर जो आपको ए दिख रहा है ना, C six H five S O two C L, ये एकदम सही जवाब है। ठीक है, आगे बढ़े, यही जो है हिंसबर्ग रिएजेंट की तरह उपयोग में लाया जाता है। उनतीसवां नंबर क्वेश्चन है कि जनरल फार्मूला कार्बोहाइड्रेट का बताना। ये तो बहुत इजी है भाई, सी सिक्स एच टू ओ। देखो जो जनरल फार्मूला है ना कार्बोहाइड्रेट का, बायोमोलिक्यूल से क्वेश्चन आया, वो होता है हमारा, देखो यहां पर C X H two O Y, ये हमारा जो है जनरल फार्मूला हो जाएगा किसका, कार्बोहाइड्रेट का। बहुत इजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। आगे बढ़े, अगला नंबर क्वेश्चन है कार्बोहाइड्रेट का हो गया उनतीसवां। और लास्ट क्वेश्चन देखो यहां पर है, which of the following is not used as antacid, इसमें से कौन है जो एंटासिड की तरह हम काम में नहीं ला सकते? तो देखो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ये तो एंटासिड में इसका उपयोग तो करते ही है, फिर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का भी उपयोग कर लेते हैं, सोडियम कार्बोनेट का उपयोग नहीं करते और एल्युमिनियम कार्बोनेट का भी करते हैं। तो हमारा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, सोडियम कार्बोनेट, N A two C O three. ठीक है, सोडियम कार्बोनेट का उपयोग नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। देखो भाई हमने पूरा सॉल्व करवा दिया है। आई होप आपको आज का लेक्चर बहुत पसंद आया होगा और आप बढ़िया से तैयारी करेंगे इसका। तीस क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण था और अभी तक आप टिके हुए हैं हमारे साथ तो आप बहुत ही भाग्यशाली हैं, क्योंकि आप बोर्ड में बहुत अच्छा स्कोर करने वाले हैं, आप बहुत ज़्यादा सिंसियर हैं अपने पढ़ाई को लेके। ठीक है, तो चलिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह के एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तो मेरे साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, ताकि हम इस तरह का इंपॉर्टेंट वीडियो डेली आप तक लाते रहें। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद।